असलाम अलेकूं दोस्तों वेल्कम बैक टो अनदर वीडियो और आज मेरे सामने है गर्मा गरम हैद्राबादी बिरियानी वित असली जाफुरान और असली घी क्योंकि आज हम जाने वाले हमारे दोस्त के पास हमारे दोस्त ने एक नया अपार्टमेंट लिया है तो वहाँ प होता है पोट लक यह वह रता है जैसे हम लग हैँसे हम घर से खाना बना के लेकर जाते हैं और सब मिल कर खाते हैं क्या होता होता टावते नंचेहां पर उसको guten जाओ ये हम पहुंच गए है बिल्डिंग के बाहर ये देखिए नई बिल्डिंग है ये च्छका चक्सिफ तीन साल पुरानी बिल्डिंग है ये इसके अलावा यहां पर हर बिल्डिंग के एंटर्स में यहां सेकुरिटी के लिए ये स्क्रीन्स होते हैं सबका अपना पास हो रहता है यहां पर बस कोड बुलते है उसको उसके अलावा है आपर security यह building क्योंकि नियो है तो यहाँ पर यह लोग ने security वालों के लिए भी अच्छा सा area बना कर रखा है और guests के लिए छोटी सी lobby भी बना कर रखी है अब आगा है अब दोस्की विल्डिंग में अब आप लोग को इसका अपार्टमेंट बताता हूं देखे कैसा अपार्टमेंट बहुत खुबसुराद है मेरे हिसाब से तो यह देखे है इसकी फ्लोर और सबसे लास्ट का अपार्टमेंट मिला इसको multiple balcony यह है ओनर तीन करोड क अपार्टमेंट के ओनर यह देखे है यह अपना guest bathroom आते ही यहां पर क्योंकि सरदी होती है तो यहां पर इस तरह से जैकेट्स लगाते है और यहां अपना potluck का सब हो रहा है और आने वाला एक खाना यह इसका hall यह देखो किछा इदर पर यहां दोस्त पूरे बैठे हुए यह देखो यह हमारे दुरूम कॉलेज के दोस्त साहिल अपना नाम साहिल मुस्ताक जो अरे यह भी साहिल हो गए और यह अपना नाम अली बाई और यह अपने तौपीट भाई है यह साथ में घर के ओनर करोड़बती आरी जो नीचे आ गया है जो खुबसे नीचे वेड़े भाई अपने घर में जगा ने दिये और यह अपने भाई नासर भाई और अब यहां से सीटिंग एरिया से अगर अपन निकलेंगे तो फिर यहां से है यह लोग की बालकनी तो अब यह दरवाजा खुल करें बालकनी देखते हैं यह लोग का क्यूंकि कॉर्णर स्वीट है चार्वाजे यह लोग का भी बालकनी बालकनी मिली वहां से लेके वहां तक और जो सेकेंड बेडरूम है वह लोग का छोटा वालकनी है उसके अलावा यहां कैनेड़ा में देखवा अंधियरह कैसा होता है रात में वह दूर बासकेटब़ोल कोट हूँ आपर हर गली में ए है देखिए इस तरह से सब अच्छे से सेट किया हुआ है ड्रेसिंग टेबल है आएना है स्पेशिएज दिखा हम उसको तो एक दम टिपिकल एक अपार्टमेंट कैनेडा का आप लोग अच्छी आइडिया आएगी कि अगर दो बेडिम का अपार्टमेंट इस तरह का होता है क उसके अलावा यह देकित हो वन्फरी है सारी चीज़े यहां पर अपार्टमेंट के साथ ही आती है यह एक अच्छा रूल और टेबल भरागा और यह देखिए बुक्स भी थे हैं अपर कई सार अच्छे यह फेश्बूक मार्केटिंग तो अपने काम की नहीं है कि स्पानिज भी काम की नहीं दिख रही हैं यह दुबई यह सबसे खास देखिए में को बुक्स दुबई एक्स्प्लोरर बना पड़ी नहीं करें लिए बुक्स असलाम अलेकुम दोस्तों आज है दूसरा दिन और हम लोग है सिती के बीच ओ बीच इस इरिये को बोलते हैं नेथन फिलिप स्कूर यहां पर कई सार इवेंट्स होते हैं और आज क्यूंकि न्यू यर है यहां पर बहुत सरे लोग एंजॉय कर रहे हैं तो देखिए यहां क और यह जो दो बिल्डिंग्स आप अपने सामने देख रहे हैं यह है मेयर का आफिस जो टरॉंटो का मेयर है उसका आफिस यही है और कभी भी कुछ भी इवेंट्स होते है तो वो यहां पर आता है मिलता है बहुत फ्रेंडली है यहां का मेयर यहां पर कई सारे फ्री इवेंट्स होते हैं जितने भी इवेंट्स यहां पर होते हैं पूरे फ्री के प्री होते हैं कोई फीस यहां पर लेने सकते हैं तो आज को जो इवेंट है वो है कैस्केड ओफ लाइट्स जितना भी पुरा इवेंट है यह कैस्केड ओफ लाइट्स और यहां Nathan Flip Square के पिछली area में अगर हम आएंगे तो यहांपर कई सारे hotel ही Sheraton Hotel, Hilton Hotel और यहांपर खाना भी बहुत सस्ता मिलता है जो सामने के जो food carts हैना छोटे छोटे यहांपर सस्ता खाना मिलता है जैसे hot dog हो गया, sausage हो गया और हम आगये हैं अडर्ग्राउंड पार्किंग में उपर है नेतन फिलिप स्कुयर और उसके नीचे एग्जैक नीचे यह पार्किंग बात कन्वीनियन्ट है और इस वीडियो को यही पर एंड करके हैं आप लोग इस वीडियो को लाइक किजिए शेर कीजिए चैनल को सब्स कर दो